नमस्कार दोस्तों, gour study YouTube चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम 8 जनवरी 2024 का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर डिस्कस करने वाले हैं। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने 6 जनवरी और 7 जनवरी का जो हमारा मध्यप्रदेश करेंट अफेयर छूट गया था, इनकी कंप्लीट वीडियो अपलोड की है, तो आप उन्हें भी जरूर देख लीजिए। बाकी आप मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स के जो प्रश्न होते हैं इनकी क्विज अटेंड करना चाहते हैं तो Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए जो हमारी 7 जनवरी की क्लास है उसका मध्यप्रदेश करंट अफेयर रिवीजन कर लेते हैं। हमारा प्रश्न था कि अंतर्राष्ट्रीय वेटलैंड सिटी के दर्जे के लिए केंद्र सरकार द्वारा मध्य प्रदेश के किस शहर का चयन किया गया है? तो मध्य प्रदेश के भोपाल और इंदौर शहर चयनित किए गए हैं। इसके अलावा राजस्थान का उदयपुर भी चयनित किया गया है। मध्य प्रदेश के किस जिले के कार्तिक जोशी ने अयोध्या के लिए 14 दिनों में 1008 किलोमीटर की दौड़ की शुरुआत की है? तो ये इंदौर से की है और कार्तिक जोशी को अल्ट्रा रनर के नाम से जाना जाता है। देश के पहले प्रसादम का लोकार्पण किस शहर में किया गया? तो ये उज्जैन शहर में श्री महाकाल महालोक परिसर में किया गया है। हाल ही में निम्न में से किसे सनातन भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को सम्मानित किया गया। मध्य प्रदेश के किस शहर में देश में पहली बार 2 दिन का ब्यूटी ग्लोबल फोरम आयोजित किया जा रहा? तो यह इंदौर में आयोजित किया जा रहा है। यह हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है आप सभी के लिए कि मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? हमारे ऑप्शन है नर्मदा नदी, चंबल नदी, शिप्रा नदी या ताप्ती नदी। इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर करें। इसका सही उत्तर आपको इसी वीडियो के अंत में मिल जाएगा और इससे संबंधित हम अन्य तथ्य भी देखेंगे। बाकी दोस्तों, जो हमारी जनवरी 2023 से दिसंबर 2023 की मध्यप्रदेश करेंट अफेयर वार्षिकांक 2023-24 है, यह भी उपलब्ध है और आप इसका पीडीएफ भी खरीद सकते हैं। जो ये वार्षिकांक है इसमें पूरे 25 टॉपिक कवर किए हैं, जिसमें प्रमुख जीआई टैग, एक जिला एक उत्पाद, प्रमुख योजनाएं, प्रमुख बदले गए नाम, प्रमुख सम्मान, फिर मध्य प्रदेश के नवगठित जिले, जो धार्मिक लोग हैं, सब कुछ इसमें कवर किया हुआ है। आप इसे देखना चाहते हैं तो इसका Demo PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके उसे डाउनलोड करें और पूरी ई बुक को देख सकते हैं। अगर आपको पसंद आती है तो डिस्क्रिप्शन में ही इसे खरीदने का लिंक दिया गया है, उसके माध्यम से ले सकते हैं या आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके भी इस ई बुक को खरीद सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस टाइगर रिजर्व ने अपना नया लोगो जारी किया है? तो यह वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व ने नया लोगो अपना जारी किया है। और अब वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व का जो ये लोगो है ये कुछ इस प्रकार का बनाया गया है।
वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व ने नया लोगो जारी किया है। इसके अलावा जो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व है ये मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व है और यह दमोह, नरसिंहपुर और सागर जिले में स्थित है। जो ये टाइगर रिजर्व है ये इसका कोर क्षेत्र कितना है, तो इसका कोर क्षेत्र 1414 वर्ग किलोमीटर का है और बफर क्षेत्र 925.120 वर्ग किलोमीटर का है। ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा सबसे बड़ा वाला जो टाइगर रिजर्व है ये है एमपी का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। और इस टाइगर रिजर्व को नौरादेही अभ्यारण्य और रानी दुर्गावती अभ्यारण्य को मिलाकर बनाया गया है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस शहर में प्रदेश की पहली माइक्रोबायोलॉजी लैब स्थापित की जा रही है? तो यह भोपाल शहर में स्थापित की जा रही है। आप देख सकते हैं इंडिया एक्सप्रेस का इस पर आर्टिकल भी है कि भोपाल में प्रदेश की पहली माइक्रोबायोलॉजी लैब अप्रैल तक शुरू हो जाएगी, यह स्थापित हो रही है। ये 4 जनवरी 2023 का ही न्यूज़पेपर का कटआउट है। भोपाल शहर में प्रदेश की पहली और देश की 35वीं सरकारी माइक्रोबायोलॉजी लैब स्थापित हो रही है। और जो ये लैब है इसके लिए Food Safety and Standard Authority of India ने मध्य प्रदेश सरकार को 7 करोड़ रुपए दिए हैं। जब ये लैब बन जाएगी तब प्रदेश में दूध, पनीर, दही, फल, सब्जियां तथा खराब खाद्य पदार्थों में जो वायरस और बैक्टीरिया होते हैं और फंगस, इसकी जांच हो सकेगी। अच्छा, इसके अलावा चलिए मध्य प्रदेश में जितनी भी प्रमुख लैब बन रही हैं या बनाई गई हैं इनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो भोपाल में जो बड़खेड़ी है यहाँ पर सीएम राइज स्कूल स्थित है। जहांगीराबाद में बरखेड़ी है, यहाँ पर सीएम राइज स्कूल स्थित है और यहाँ पर रोबोटिक लैब तैयार की गई है। भोपाल में पैथोलॉजी जांच के लिए पीपीपी मॉडल यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर सेंट्रल लैब का कलेक्शन सेंटर स्थापित किया जाएगा। इसके अलावा अभी हाल ही में 20 मई 2023 को राष्ट्रीय मधुमक्खी दिवस पर केंद्र सरकार द्वारा मध्य प्रदेश में पहली मिनी हनी टेस्टिंग लैब की शुरुआत भी की गई है। एशिया की सबसे बड़ी जीनोमिक्स लैब ये इंदौर में बनाई जाएगी और मध्य प्रदेश की पहली टॉक्सिकोलॉजी लैब ये भोपाल में जो एम्स अस्पताल है यहाँ पर स्थापित की गई है। ग्वालियर स्थित जीवाजी विश्वविद्यालय में आरोग्य धाम चिकित्सालय के नवनिर्मित केथ लैब का भी अभी हाल ही में लोकार्पण किया गया है। और मध्य प्रदेश के जो पूर्व गृह मंत्री थे डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, इनके द्वारा ग्वालियर में डीएनए लैब का शुभारंभ किया गया है। और हाल ही में देश में पहली बार मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में जो महू तहसील है यहाँ पर पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय में astronomy and space tinkering lab स्थापित की गई है।
और मध्य प्रदेश की पहली सेंट्रल ड्रग टेस्टिंग लैब ये इंदौर शहर में स्थापित की जा रही है। मध्य प्रदेश की पहली एरोपोनिक तकनीक आधारित लैब ये ग्वालियर में स्थापित होगी। और मध्य प्रदेश के आईआईटी इंदौर एवं मेनिट भोपाल में 5G तकनीक के शोध पर लैब स्थापित की जाएगी। देश में ऐसी 100 लैब स्थापित होगी, इसमें से दो लैब मध्य प्रदेश में स्थापित की जाएगी। और मध्य प्रदेश का आयुष विभाग एक स्मार्ट मेडिकल टेस्टिंग लैब भी बनाएगा। इसके अलावा मध्य प्रदेश की पहली टिश्यू कल्चर लैब ये बैतूल में स्थित है। मध्य प्रदेश की पहली साइकोलॉजी लैब ये भोपाल में स्थापित की गई है। और मध्य प्रदेश की पहली फोरेंसिक लैब ये सागर में स्थित है। और मध्य प्रदेश की पहली फोरेंसिक साइबर लैब यह भोपाल में स्थित है। तो यह मध्य प्रदेश की प्रमुख लैब थी जो कि बन गई है या बनाई जा रही हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस संस्थान में मैन्युफैक्चरिंग सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित होगा? तो यह आईआईटी इंदौर में स्थापित किया जाएगा। आप देख सकते हैं कि आईआईटी में स्थापित होगा manufacturing centre of excellence. IIT Indore में ये मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया जाएगा। इस जो ये सेंटर होगा इसमें शिक्षा और उद्योग जगत के लोगों के लिए काम करने और औद्योगिक समस्याओं का समाधान खोजने के अवसर भी मिलेंगे। शिक्षा और उद्योग क्षेत्रों के विशेषज्ञ यहाँ आकर ज्ञान का आदान प्रदान भी कर सकेंगे। जो ये सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोला जाएगा इसमें। और मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में काम कर रहे अधिकारियों व कर्मचारियों के लिए विशेष कोर्स भी यहाँ पर चलाया जाएगा। इसके अलावा इसके लिए आईआईटी इंदौर और Case New Holland construction equipment private limited के बीच एक एमओयू भी साइन किया गया है। अगला प्रश्न है, सड़सठवीं राष्ट्रीय शालेय मलखम्ब स्पर्धा का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो यह उज्जैन शहर में किया जा रहा। और इसकी शुरुआत कब से हुई है? तो इसकी शुरुआत 8 जनवरी 2024 से की गई है। 8 जनवरी से लेकर 12 जनवरी 2023 सॉरी 2024 तक मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में सड़सठवीं राष्ट्रीय शालेय मलखम्ब, ये मलखम्ब है, मलखम्ब प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है, किया जा रहा है। और इसमें 20 राज्यों के लगभग 900 खिलाड़ी भाग लेंगे। यह प्रतियोगिता है, इसमें 14 वर्ष, 17 वर्ष और 19 वर्ष के खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। ये मलखम्ब है। मलखम्ब अकेडमी कहाँ स्थित है? तो यह उज्जैन में स्थित है और मलखम्ब यह मध्य प्रदेश का राजकीय खेल भी है। अगला प्रश्न है, बयालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस घुड़सवारी चैंपियनशिप और माउंटेन पुलिस ड्यूटी मीट 2023-24 में मध्य प्रदेश से किसे सर्वश्रेष्ठ महिला राइडर चुना गया है? तो हाल ही में अवंती लोधी जी को चुना गया है। आप देख सकते हैं all India police duty mountain championship में सर्वाधिक स्कोर जुटाकर सर्वश्रेष्ठ महिला राइडर बनी है अवंती लोधी।
कब ये जो चैंपियनशिप कब आयोजित की गई? तो 26 दिसंबर 2023 से 5 जनवरी 2024 तक हैदराबाद स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकेडमी में बयालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस घुड़सवारी चैंपियनशिप और माउंटेन पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन किया गया। और इसमें मध्य प्रदेश के अशोकनगर जिले की रहने वाली है सुश्री अवंती लोधी। इन्होंने शो जंपिंग में प्रथम स्थान और हेक्स में दूसरा स्थान प्राप्त कर बेस्ट राइडर का खिताब अपने नाम किया है। चलिए वापस आते हैं हमारे प्रश्न पर, जो वीडियो के शुरू में आपसे पूछा था कि मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी, दूसरी सबसे लंबी नदी है चंबल नदी, जो कि मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थित महू के पास विंध्य श्रेणी की जानापाव पहाड़ी से उद्गमित होती है। चंबल नदी को पश्चिमी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है। इसके अलावा चंबल नदी मध्य प्रदेश और राजस्थान के मध्य प्राकृतिक सीमा बनाती है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो सबसे बड़ी नदी है नर्मदा नदी। तो नर्मदा नदी को मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नर्मदा नदी को जीवित नदी का दर्जा भी दिया गया है। तो दोस्तों ये था हमारा 8 जनवरी 2024 का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर। थोड़ी देर पहले ही मैंने 6 जनवरी और 7 जनवरी की क्लास भी अपलोड की है, तो आप उन्हें भी जरूर देखिएगा। बाकी अगर आप इन सभी प्रश्नों की क्विज अटेंड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और बाकी कंटेंट पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर कर लीजिए। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।